लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान 23 दिसंबर को नूरसराय प्रखंड के सरदार पटेल स्टेडियम में जनसंवाद कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए पार्टी के प्रदेश महासचिव रामकेश्वर प्रसाद उर्फ पप्पू और जिलाध्यक्ष सत्येंद्र मुकुट लगातार नालंदा जिले में घूम घूम कर लोगों को इस कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए निमंत्रण दे रहे हैं। इस दौरान लोजपा नेता रामकेश्वर प्रसाद ने कहा कि बिहारियों के चेहरे पर से गायब मुस्कान को चिराग पासवान ने वापस लाने का बीड़ा उठाया है। बिहार की आवाम चिराग पासवान की ओर टकटकी लगाकर आशा भरी निगाहों से देख रही है। बिहार में लचर शिक्षा, स्वास्थ्य व्यवस्था और व्याप्त कुव्यवस्था को दूर करने के लिए चिराग पासवान ने बिहार फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट कार्यक्रम के तहत लोगों को इस अभियान से जोड़ने का काम कर रहे हैं ताकि लोगों को उनका हक मिल सके।
लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री चिराग पासवान जी का आगमन नूरसराय सरदार पटेल स्टेडियम चंडासी में होने जा रहा है। इसी के सिलसिले में हम घूम रहे हैं। अभी कैड़ी, मियार, जमुनापुर, पावापट्टी, डोइया, सिरसिया बीघा, इन तमाम गांवों में जा कर के निमंत्रण दे रहे हैं। करोड़ों नौजवानों को, युवा दिलों के धड़कन श्री चिराग पासवान जी को आगमन को लेकर के ग्रामीणों में काफ़ी उत्साह का माहौल है। सभी लोग टकटकी लगा करके देख रहे हैं। क्योंकि आज चिराग पासवान बिहार ही नहीं, पूरे देश में चर्चा के आज केंद्र बिंदु बने हुए हैं। सब बिहार।